उधर शराब घोटाले से जुड़े मामले में आठ समन जारी होने के बाद अब दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने ईडी को जवाब दिया है। सीएम केजरीवाल ने कहा है कि समन गैर कानूनी है, लेकिन फिर भी वो ईडी के सवालों का जवाब देने को तैयार हैं। उन्होंने ईडी से 12 मार्च के बाद की कोई तारीख मांगी है। केजरीवाल ने कहा है कि वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सवालों के जवाब देंगे। आठ समन के बावजूद ईडी के सामने पेश न होने पर बीजेपी केजरीवाल पर हमलावर है।
Arvind Kejriwal जी, आपके भ्रष्टाचार सिद्ध हो चुके हैं और ट्रायल कोर्ट कह चुकी है कि नहीं, आपको लीगली जाकर के जवाब देना है, आपके ऊपर आरोप है, आपके मंत्री जेल में हैं, उनको बेल नहीं मिल रही है, आपको जवाब देना ही पड़ेगा। उसके बाद भी उनको ये लगता है कि सम्मन पे नहीं जाने से और वीडियो कॉन्फ्रेंस में रहने से आपके ऊपर सवालों के बाद जो कार्रवाई होनी है वो नहीं होगी। और आपको लगता है कि खाली बोलने से प्रेस कॉन्फ्रेंस थोड़ी है, ईडी जब बात करेगी तो लिखेगी भी और लिखने के बाद उस पर क्रॉस क्वेश्चन करेगी, तभी तो निर्णय लेगी कि आपको जेल के अंदर डालना है या आप बरी हैं, आपको बाइज्जत भेजना है। तो ये जो मैसेज दे रहे हैं Arvind Kejriwal जी, उसमें स्पष्ट हो गया है। और मैं समझता हूं, एक बार फिर से मैं बोलना चाहता हूं, अब ऐसे भ्रष्टाचारियों के साथ और ढील नहीं।
हो गई। अब तक भारतीय जनता पार्टी क्या कह रही थी, क्या इनके मुख्यमंत्री जो थे और जो इनके प्रवक्ता थे वो क्या कहते थे कि Arvind Kejriwal सवालों से भाग रहे हैं, Arvind Kejriwal सवालों का जवाब नहीं देना चाहते। आज Arvind Kejriwal जी ने कह दिया कि मुझे सवालों से कोई समस्या नहीं है, मुझे तुम्हारे षड्यंत्र से समस्या है। जब देश की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट के अंदर वकील वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से पेश होते हैं, अपनी जिरह करते हैं, सुप्रीम कोर्ट के आगे लंदन में बैठा वकील अपीयर हो रहा है, तो सुप्रीम कोर्ट के अंदर अगर परेशानी नहीं है तो ईडी को क्यों परेशानी होगी?